दोस्तों, दुनिया में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो एनिमल लवर होते हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो एनिमल्स को घर में पाल के रखते हैं, यानी पेट बना के रखते हैं। आप स्टूडेंट्स में से भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने कोई डॉगी पाल के रखा होगा, जिन्होंने कोई कैट पाल के रखी होगी, या जिन्होंने कोई बर्ड वगैरह भी पाल के रखी होगी। बहुत सारे एनिमल्स हैं, यानी जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, आप उनको पाल सकते हैं, अपने घर में जो है उनको रख सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एनिमल लवर का मतलब ये है कि आप कोबरा से लव करने लगे, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। दोस्तों, यही वाली थीम है हमारी। आज हम पढ़ते हैं class 10th english से पोएम एनिमल्स, जिसके लिखने वाले हैं, जिसके कंपोजर हैं वॉल्ट विटमैन। तो वॉल्ट विटमैन ने एक बड़ी कविता लिखी थी जिसका नाम था सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। तो सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से दोस्तों ये एक छोटा सा पार्ट लिया गया है जिसका नाम यहाँ पर रख दिया गया है एनिमल्स। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपनी इस पोएम को। तो दोस्तों पोएम की शुरुआत होती है स्टैंजा नंबर वन पढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्क्रीन पर stanza number one. Stanza number one में पोएट वॉल्ट विटमैन शुरू करते हैं। वो कहते हैं कि I think I could turn and live with animals. वो कहते हैं कि मैं सोचता हूं कि यदि मुझे अपना विचार बदलना पड़ जाए तो मैं जानवरों के साथ रह, रहने लगूं। They are so placid and self contained, क्योंकि वो इतने ज़्यादा शांत हैं और इतने ज़्यादा आत्मसंतुष्ट हैं। यानी ऐसा क्यों हो, क्यों कह रहे हैं वॉल्ट विटमैन? ऐसा वॉल्ट विटमैन इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो एनिमल्स की क्वालिटीज़ को यहाँ पर दर्शाना चाह रहे हैं। यानी एनिमल्स के अंदर ऐसी कुछ क्वालिटीज़ हैं जो मानव यानी ह्यूमन बींग्स के अंदर भी होनी चाहिए, जो नहीं है। तो दोस्तों अच्छी क्वालिटी चाहे कहीं पर भी हों तो उन अच्छी क्वालिटीज़ को हमें लेने की कोशिश करनी चाहिए। तो यहाँ पर ये हमें बताना चाहते हैं पोएट हमारे वॉल्ट विटमैन कि किस तरह से एनिमल की जो क्वालिटी है वो उनको अट्रैक्ट करती है और इस वजह से वो एनिमल लवर हैं, यानी एनिमल्स से वो जो है प्रेम कर रहे हैं। तो क्या स्थिति है, यानी पोएम जो है, ये पोएम का विचार उन्हें कहाँ से आ रहा है, ये क्वालिटीज़ को लेकर के आ रहा है। तो वो अपने आप को बता रहे हैं कि वो जंगल के किनारे पर खड़े हैं और जंगल के किनारे पर खड़े होकर वो घंटों घंटों जो है वो जानवरों को देखा करते हैं क्योंकि उन्हें उनसे लव है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी जंगल में जाएं और आप भी जंगली जानवरों को देखते फिरें, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए पोएम के सारांश को समझने का कोशिश करें। बहुत ही अच्छी कविता है जो हमें जीवन में बहुत कुछ सिखाती है।
तो यहाँ पर देखिए, आप पहली लाइन पढ़ चुके हैं, I think I could turn and live with animals, यानी मैं सोचता हूँ कि यदि मुझे अपना विचार बदलना पड़ जाए, यदि मैं टर्न होना चाहूँ तो मैं जानवरों के साथ जा कर के रहूँ, क्योंकि they are so placid and self contained, क्योंकि वो जो है प्लेसिड हैं यानी बहुत ज़्यादा शांत हैं, और सेल्फ कंटेंड हैं यानी आत्मसंतुष्ट हैं, यानी वो शांत हैं, मानव की तरह हिंसक नहीं हैं और आत्मसंतुष्ट हैं, जो कि मानव के अंदर आत्मसंतुष्टि नहीं है, वो इधर से उधर मारा मारा फिरता है। तो ये सब क्वालिटी यहाँ पर नहीं है मानव के अंदर, इसीलिए उन्हें एनिमल से प्रेम है। अगली लाइन में कहते हैं Walt Whitman, I stand and look at them long and long, यानी मैं वहाँ पर खड़ा रहता हूँ, वहाँ पर मतलब जंगल में, और बहुत लंबे समय तक उन्हें देखता ही रहता हूँ, देखता ही रहता हूँ, यानी उन्हें लव है एनिमल्स को देखने में। तो आइए अगले स्टेंजा की तरफ बढ़ते हैं। अगला स्टेंजा हमें कहता है कि दे डू नॉट स्वेट, यानी वे कस्में नहीं खाते हैं। जैसे आदमी कस्में खाता फिरता है, झूठ बोलता है फिर भी कस्में खाता है, तो ऐसा बिल्कुल ऐसा नहीं है, है ना। तो दे डू नॉट स्वेट, वे कस्में नहीं खाते हैं, and whine about their conditions, और अपनी दशाओं पर कराहते नहीं हैं, अपनी दशा में परेशान नहीं होते हैं, अपनी दशा से दिक्कत दूसरों को नहीं बताते हैं, रोते नहीं हैं। जिस तरह से आदमी जो है अपनी कंडीशन से परेशान हो जाता है कि अगर मैं फेल हो गया एग्ज़ाम में, पास नहीं हुआ, अरे मेरा एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ, रोने लगे, है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। आपको नए सिरे से तैयारी करनी होती है कि अगर आपके सामने असफलता आ जाती है, यानी आप एग्ज़ाम में पास नहीं हुए हैं, कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम आपका क्लियर नहीं हुआ है, तो उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए आपको फिर से तैयार होना है। तो दोस्तों ये क्वालिटीज़ हैं जो एनिमल्स के अंदर मौजूद हैं, इनकी वजह से वॉल्ट विटमैन को प्रेम है उनसे। अब देखिए नेक्स्ट लाइन में वो कहते हैं, नेक्स्ट लाइन में क्या कहते हैं, they do not lie awake, यानी वो झूठ नहीं बोलते हैं, वे झूठ नहीं बोलते हैं, in the dark and weep for their sins, और अंधेरे में जाकर अपने पापों के लिए रोते नहीं हैं। जिस प्रकार से आदमी है कि पाप कर लेगा, पहले तो पाप कर लिया और फिर जाकर के अंधेरे में रो रहा है, पछतावा कर रहा है कि ये मुझसे क्या हो गया, ये मैंने क्या कर दिया, है ना। तो चूंकि वो पाप करते ही नहीं हैं तो वो रोए क्यों? तो ये क्वालिटी हमें उनसे लेनी चाहिए। अगली लाइन में कहते हैं कवि, they do not make me sick, यानी वो मुझे परेशान नहीं करते हैं। They do not make me sick, वो मुझे परेशान नहीं करते हैं। Discussing their duty to God, यानी अपनी ईश्वर के लिए कर्तव्यों के बारे में बहस करके वो मुझे डिस्टर्ब नहीं करते हैं, वो मुझे परेशान नहीं करते हैं, है ना। तो अगली लाइन में आइए दे, दोस्तों देखते हैं क्या कहते हैं वॉल्ट विटमैन। वो कहते हैं नॉट वन इज डिससेटिस्फाइड, यानी कोई एक भी असंतुष्ट नहीं है। यानी जानवरों से बोल रहे हैं, एनिमल्स से बोल रहे हैं, एनिमल जो है हर एक एक एनिमल जो है वो पूरी तरह से सेटिस्फाई है, यानी कोई एक भी डिससेटिस्फाई नहीं है, असंतुष्ट नहीं है। Not one is demented with the mania of owning things, यानी कोई एक भी चीज़ों को अपना बनाने के पीछे पागल नहीं है। जिस तरह से आदमी ये भी चीज़ मेरी हो जाए, ये भी चीज़ मेरी हो जाए, मेरे पास एक बाइक भी आ जाए, बाइक आ गई, मेरे पास एक कार भी आ जाए, कार भी आ गई, मेरे पास एक प्लेन आ जाए, प्लेन भी आ गया, मैं एक मुख्यमंत्री बन जाऊं, मुख्यमंत्री बन गया, अरे मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, है ना। तो ये इस तरह की क्वालिटीज़ एनिमल्स के अंदर नहीं है जो ह्यूमन बींग्स के अंदर क्वालिटीज़ हैं। अगली लाइन में दोस्तों कहते हैं कि not one kneels to another, यानी कोई एक भी दूसरे के सामने घुटने नहीं टेकता है। यानी एनिमल की बात की जा रही है, एनिमल के बारे में बता रहे हैं पोएट वॉल्ट विटमैन की कोई एक भी जानवर किसी दूसरे जानवर के सामने घुटने नहीं टेकता है, चाहे भले ही मर जाए, चाहे एक जानवर दूसरे जानवर को खा जाए, कोई परवाह नहीं, लेकिन घुटने नहीं टेकेंगे भैया। कभी आपने हिरन को घुटने टेकते हुए देखा है? कभी आपने खरगोश को घुटने टेकते हुए देखा है? कभी नहीं। वो अपनी जान दे देगा पर घुटने नहीं टेकेंगे भैया। तो ये क्वालिटी है। आ, आगे क्या कहते हैं, आगे सुनिएगा। कहते हैं कि no to his kind that live thousands of years ago, यानी हजारों वर्षों से वो जंगल में रह रहे हैं, लेकिन फिर भी एक दूसरे के सामने घुटने बिल्कुल भी नहीं टेकते हैं। अगले स्टैंजे की शुरुआत करते हैं वॉल्ट विटमैन कुछ इस प्रकार से कि नॉट वन इज रिस्पेक्टेबल, कोई एक भी सम्माननीय नहीं है। यानी वहां पर ऐसा कुछ नहीं है कि किसी के सर पे ताज रखा हुआ है या कोई एमएलए है, कोई एमपी है, कोई प्राइम मिनिस्टर है, कोई प्रेसिडेंट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, जो जंगल का राजा हम शेर बताते हैं या सांपों का राजा हम कोबरा बताते हैं, ये हम ही तो बताते हैं, उन्हें नहीं पता है। तो एनिमल्स को ये ये सब चीज़ों के बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो वो ही यही हमें बताना चाहते हैं कि नॉट वन इज रिस्पेक्टेबल, यानी कोई एक भी सम्माननीय नहीं है, और unhappy over the whole earth, और पूरी पृथ्वी पर कोई एक भी नाखुश नहीं है। यानी ऐसा नहीं है कि वो नाखुश हैं। हमारे मानवों में हमारे जो आदमी हैं, जो ह्यूमन बीइंग है, वो नाखुश रहते हैं अपने आप से, लेकिन वो जो एनिमल हैं वो हमेशा खुश रहते हैं, चाहे किसी भी दशा में हैं।
अगली लाइन देखिए, अगली लाइन में कहते हैं so they show their relations to me, इसलिए वो एक रिश्ता मेरे साथ दर्शाते हैं। एंड आई एक्सेप्ट देम, और मैं उन्हें स्वीकार करता हूँ, यानी उनके रिश्ते को मैं स्वीकार करता हूँ। कवि वॉल्ट विटमैन कहते हैं they bring me tokens of myself, यानी वो मेरे लिए टोकन्स लाते हैं। तो टोकन्स का मीनिंग समझ लीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर जो टोकन का मीनिंग है वो एक क्वालिटीज से है, यानी क्वालिटीज से टोकन का मतलब है यानी ऐसी क्वालिटी जिन पर हम ध्यान नहीं देते हैं ह्यूमन बींग्स, तो वो सारी क्वालिटीज को जो है टोकन बोल रहे हैं वॉल्ट विटमैन यहाँ पर कि वे मेरे लिए टोकन लाते हैं। दे इवाइंस, और वो सिद्ध कर देते हैं them plainly in their possessions, और बिल्कुल साफ-साफ तौर से वो मेरे लिए टोकन लाते हैं, मेरे लिए क्वालिटी लाते हैं, यानी मुझे उनसे कुछ सीखने को मिलता है और वो सिद्ध कर देते हैं अपने आप को कि वो ज़्यादा गुणवान हैं। और लास्ट लाइन में बोलते हैं, और वो कहते हैं लास्ट लाइन में कि did I pass that way huge times ago negligently drop them, यानी लापरवाही से न जाने कितना बड़ा समय मैंने गुजार दिया, यानी पता नहीं कितना समय यहाँ पर मैं गुजार रहा हूँ और बहुत समय हो गया है, कब से मैं यहाँ पर खड़ा हूँ और एनिमल्स को देख रहा हूँ, मुझे पता नहीं है। तो इस तरह से my dear student that is the end of this poem. इस तरह से ये पोएम आपकी ख़त्म होती है। यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ माथा पच्ची करने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि कवि वॉल्ट विटमैन जंगल के किनारे पर खड़े हैं और उनकी क्वालिटीज़ की वजह से उनसे उन्हें प्रेम है, क्योंकि एनिमल्स की जो क्वालिटीज़ हैं वो उन्हें अट्रैक्ट करती हैं उनसे एक रिश्ता बनाने के लिए, और वो उनसे अट्रैक्ट होकर के उनके रिश्ते को एक्सेप्ट करते हैं। और जो क्वालिटीज़ हैं एनिमल्स की वो आपको बता दिया गया है कि अलग-अलग उनकी जो क्वालिटीज़ हैं वो आपको थोड़ा सा ध्यान रख लिए हैं। तो thank you very much for watching this video. यदि ये video आपको अच्छा लगा है तो इस video को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तब तक पढ़ते रहिए Vipul classes में।